हेलो गाइस, किवें हो सारे? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि मैंने अपना न्यू रूम बनवाया है, तो रूम तो बनवा लिया, इसको डेकोरेट करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है लाइटनिंग। और भी कई सारी चीज़ें मैंने मेरे रूम के लिए मंगवाई हैं ताकि मैं उसको स्मार्ट कर सकूं। तो आने वाली वीडियो में आपको वो वीडियो भी देखने को मिलेगी मैंने किस तरह से अपने रूम को स्मार्ट रूम बनाया है। पर आज का वीडियो का टॉपिक है, आज की वीडियो थोड़ा डेकोरेशन से रिलेटेड है। तो आप देख सकते हैं कि टेबल के साथ वाली जो जगह है वो खाली खाली सी लग रही है और मैं यहीं बैठ के वीडियो बनाने वाला हूँ इस टेबल पे। तो और बैकग्राउंड में आपको ये वाला हिस्सा देखने को मिलेगा। तो ये हिस्सा खाली खाली काफ़ी बेकार लग रहा था और देखने में भी कोना काफ़ी अजीब सा लग रहा था। तो इसके लिए मैंने ऑर्डर किया है floor lamp. तो आज हम उस चीज़ की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। चलिए शुरुआत करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग से। तो कुछ इस टाइप का हमें अमेज़न से बॉक्स देखने को मिलता है। इसको मैं ऑलरेडी अनबॉक्स कर चुका हूँ। ये मैंने बेसिकली लाइन है ना, सस्ता सुंदर टिकाऊ, सस्ता सस्ता ऑर्डर करा है। सुंदर तो आप सब देख ही लेंगे, टिकाऊ तो ये है ही। तो सबसे पहले हमें इसके अंदर देखने को मिलता है ये tripod टाइप में कुछ। तो इसको अनबॉक्स कर लेते हैं फटाफट। इसकी मैंने रैपिंग नहीं उतारी अभी तक, तो इसको मैं रैपिंग आपके सामने ही उतार रहा हूँ इसकी। ये वुडन मटेरियल में हमें देखने को मिलते हैं और इसके नीचे हमें चेन देखने को मिलती है, ये देख सकते हैं। इतना ही ओपन होता है ये इस तरीके से कुछ। और ये हमें यहाँ पे नोब देखने को मिलती है इसकी लेंथ बढ़ाने के लिए। तो जितनी आपको लेंथ चाहिए ऊपर उसको उस हिसाब से इसको टाइट कर दीजिए, फिर ये ऐसे सेट हो जाए। tripod तो हो गया। इसके अलावा हम बॉक्स के अंदर देखने को मिलता है ये बॉक्स, छोटा बॉक्स। इस बॉक्स के अंदर हमें एक ये आइटम देखने को मिलती है जिसके उसके ऊपर ऐसे रखेंगे। सेकंड चीज़ हमें एक बल्ब भी साथ में फ्री आता है, तो पैसे बच गए यहाँ पे। और थर्ड चीज़ ये केबल, ये केबल हमें ये देखिए इसके अंदर हमें कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है इसके अंदर, और हमें ये रिमूव करना है यहाँ से, कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है। इसके अंदर बल्ब जाएगा, पर उससे पहले हमें इसके अंदर वायर लगानी है। इस वायर को सबसे पहले आप इसके नीचे की तरफ से या नीचे जो हमें नीचे जो हमें होल दे रखा है तो आपको इसके अंदर से निकालना है। गाइस ये वायर यहाँ से निकालने के बाद आप लोगों को इस वायर को ऐसे, जो हमने ये पार्ट निकाला था इसके अंदर से ऐसे निकालना है, कुछ इस तरीके से ये वायर बाहर निकालनी है। उसके बाद अब सीधा इलेक्ट्रिशियन वाला काम है, जो आप छोटा मोटा काम है जो आप सब लोग अपने घर पे कर ही लेते होगे। तो अब उसके बाद जो ये हिस्सा है इसको इस तरीके से ऐसे, और बस उसके बाद इसको ऐसे कस देना है। ये हो गया। और इसको इस नट को यहाँ कस देना है। ये हो चुका है ऐसे साइड। तो इसका कवर मैंने उतार लिया। कुछ इस टाइप का हमें मटेरियल देखने को मिलता है, जूट टाइप फिनिश कपड़ा देखने को मिलता है हमें इसके अंदर, और अंदर थोड़ा लोहा सा देखने को मिलता है। इसकी अच्छे से फिटिंग के लिए आप ये कवर रिमूव कर सकते हैं। ये कवर रिमूव करके फिर आप ये लगा सकते हैं। उसके बाद उसके बाद कुछ इस तरीके से ये कवर को अच्छे से कस दीजिए अंदर की तरफ। बस अब तो सीधा बल्ब लगाना है। अब फिर से इसको चला के देखते हैं कैसी लुक आती है चलने के बाद। One two three, lights off. क्या आप तैयार है फाइनल लुक देखने के लिए? तो here we go. ये देख सकते हैं आप कि रूम के लिए काफ़ी परफेक्ट है ये। आप इसको सोफे के साइड में रख सकते हैं, किसी भी कोने में रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा रोशनी नहीं है इसकी, काफ़ी डिसेंट सी रोशनी है, पर काफ़ी प्यारा लग रहा है। और अब देखते हैं कि कोने में पड़े होने के बाद कैसा लग रहा है। फाइनल लुक ये निकल के आती है।
Where the bass gets you move. Couple hits to the face. I know that I need time now, yo, I gotta go.
तो गाइस देख सकते हैं, ये है वो जो हमने परचेस किया और जिसकी आज हमने अनबॉक्सिंग की है। ये जो मैंने परचेस किया है, इसको आप किसी भी कोने में फिट कर सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत लुक आएगी। आप इसको सोफे के साइड में रख सकते हैं, जैसे यहाँ देख लीजिए आप, कितनी अच्छी लुक आ रही है इसकी। किसी भी टेबल के साइड किनारे पे रख सकते हैं। अगर आपके पास सिंगल सोफा है तो उसके आप दोनों तरफ इस टाइप का कुछ रख सकते हैं, ताकि काफ़ी खूबसूरत लुक आए आपके रूम की। क्योंकि कमरे की शान कमरा बनाने से नहीं, उसकी लाइटनिंग, आप उसको किस तरह से लाइट करते हैं कमरे को, उस पर डिपेंड करता है। और इसका प्राइस मुझे लगभग 11 टू 1200 के बीच में पड़ा है अमेज़न से, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको परचेस करना हो तो आप कर सकते हैं। According to me it's worth, worth of price. घर बैठे बैठे आपको इतना कुछ मिल जाता है अमेज़न पे, और आपको क्या चाहिए, कहीं बाहर मार्केट में जाने की जरूरत ही नहीं पड़ती। तो गाइस I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो ही करना, अगर आप फ्यूचर में आगे वीडियो देखने वाले हैं तो ही सब्सक्राइब करना, ऐसी कोई ज़बरदस्ती नहीं है सब्सक्राइब करने के लिए। और फ्यूचर में जो अब आने वाली वीडियोस आने वाली हैं वो सारी लाइटनिंग के ऊपर होने वाली है, स्मार्ट लाइट्स के ऊपर। किस तरह से मैं अपने कमरे को स्मार्ट रूम में कन्वर्ट करता हूँ। कुछ नहीं जा रहा आपका, सिर्फ नीचे एक सेकंड लगेगा सब्सक्राइब करने में, लाल बटन पर टिक करके घंटा बजाना है आपने बस, ताकि बेल नोटिफिकेशन मिल जाए आपको। तो आज की वीडियो यहीं खत्म होती है और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay guys, see you in next video.